Assalamu Alaikum dear student, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं कि सभी स्टूडेंट खैर आफियत से होंगे। फाइनली मैं हाजिर खिदमत हूं Hissa nazam का चैप्टर नंबर थ्री के साथ। जैसे कि आपको पता होगा हिस्सा नसर ख़त्म हो चुका है और हम लोग हिस्सा शायरी को स्टार्ट कर चुके हैं और आज की इस क्लास में चैप्टर नंबर थ्री को कवर करेंगे। इसी तरह वन टू थ्री और बाकी के चैप्टर आप लोगों को इसी तरह मिलते रहेगा। इसका प्लेलिस्ट भी बन चुका है, आप लोग प्लेलिस्ट से काफ़ी आसानी के साथ हर एक चैप्टर को डेली देख सकते हैं। ठीक है, फाइनली हम लोग स्टार्ट करते हैं। चैप्टर का नाम है, चैप्टर नंबर थ्री का नाम है बरके कलीसा। इनके मुसन्निफ़, इनके राइटर, इनके लेखक अकबर इलाहाबादी हैं। जैसे कि आपको पता होगा एग्ज़ाम में जो है ज़्यादातर क्वेश्चन, ज़्यादातर क्या लगभग लगभग क्वेश्चन जो है मुसन्निफ़ से ही रहता है, इसलिए हम लोग मुसन्निफ़ के बारे में जान लेते हैं थोड़ा सा, उसके बाद फिर सभी वीवीआई क्वेश्चन को कवर करेंगे लास्ट में। ठीक है, आइए फाइनली देखते हैं हम लोग। अकबर का पूरा नाम जो है अकबर हुसैन था। इनकी पैदाइश जो है अठारह सौ पैंतालीस में हुई थी और पैदाइश कहाँ हुई थी? इलाहाबाद के बारह ज़िला में इनकी पैदाइश हुई थी। ठीक है, बाज़ लोगों ने इनका सन पैदाइश अठारह सौ छियालीस लिखा है जो कि गलत है। इनके दादा का नाम, इनके दादा के नाम का बात, दादा के नाम की बात करें तो फ़ज़ल मोहम्मद था और इनके जो है वालिद का नाम जो है तफ़ज़्ज़ुल हुसैन था। उनके वालिद का नाम क्या था? तफ़ज़्ज़ुल हुसैन था। और ये जो है अंग्रेज़ी कल्चर यानी अंग्रेज़ी माहौल से बिल्कुल अलग था, जो हम लोगों का दीनी माहौल है। ठीक है, इसी माहौल में जो है इन्होंने रहा और इनके ख़ानदानी अफराद भी क्या थे? मजहबी, मजहबी थे। ठीक है, चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं फटाफट से। अकबर, अकबर का जो है बचपन दाऊद नगर और सोराम वगैरह में गुजरा है। अठारह सौ छप्पन में जब अकबर की उम्र ग्यारह बरस थी, उनके वालिदैन, उनके वालिदैन जो है इलाहाबाद में आबाद हो गए। ठीक है, इसको आप लोग एक बार पढ़ लेना, इसका कंप्लीट पीडीएफ मैं टेलीग्राम पे सेंड कर दूंगा। ठीक है, आप लोग एक बार देख लेना। देखिए, अकबर ने इब्तिदा में कई आर्जी मुलाजिमतें की, मसलन अर्जी नवीसी, सरिश्तादारी, नायब तहसीलदारी। ठीक है, ये सारे जो है इब्तिदा में जो है इन्होंने ये क्या किया था, मुलाजिमत किया था, जॉब किया था। ठीक है, अब आगे कह रहा है कि इन्होंने वकालत का इम्तिहान पास किया और वकील हुए। ये जो है वकालत का भी इम्तिहान पास किया और वकील हुए। वह मुंसिफ और सब हज भी, सब जज भी रहे। ठीक है, मुंसिफ यानी ईमानदार वकील, यानी निष्पक्ष वकील। ठीक है, यानी किसी का पक्ष नहीं होना, यानी ईमानदारी के साथ जो है ये क्या करना, जज का जो है काम निभाना। ठीक है, यानी किसी के पक्ष के साथ नहीं, जो हक है वो हक बात बताना। ठीक है, ऐसे ही वकील थे, इसी को क्या कहते हैं उर्दू में? मुंसिफ कहते हैं। ठीक है, निष्पक्ष को उर्दू में क्या कहते हैं? मुंसिफ कहते हैं। आप लोग ध्यान रखना। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। आगे कह रहा है कि इलाहाबाद में अदालत के मुंसिफी से दिसंबर उन्नीस सौ तीन में रिटायर हुए थे। कब रिटायर हुए थे? तो ध्यान रखना, दिसंबर उन्नीस सौ तीन में रिटायर हुए थे। उनकी अदालती खिदमात के औज़ जो है अठारह सौ अट्ठानबे ईस्वी में उन्हें खान बहादुर के खिताब से नवाजा गया। ठीक है, इनको किस पे जो है खान बहादुर की खिताब से नवाजा गया तो उनकी अदालती खिदमात के औज पर जो है अठारह सौ अट्ठानबे ईस्वी में खान बहादुर की खिताब से नवाजा गया। पूछेगा कि अकबर इलाहाबादी को कब खान बहादुर अवार्ड से नवाजा गया तो बताना अठारह सौ अट्ठानबे ईस्वी में किस औज पर, तो अदालती खिदमात की वजह से, ठीक है। अब आइए आगे हम लोग देखते हैं दे, देखते हैं अक्टूबर 1910 में उनकी बीवी का इंतकाल हो गया था, वसाल हो गया था और 1913 ईस्वी में जस्ट तीन तीन साल बाद जो है उनका लड़का का नाम था हाशिम, उनका भी क्या हो गया था, इंतकाल हो गया था। उसके बाद हम लोग आगे देखेंगे लास्ट में उनकी वफ़ात 9 सितंबर 1921 को उन्हें इन्होंने इलाहाबाद में वफ़ात पाई, ठीक है। चलिए आगे देखेंगे अकबर ओधे पंच के नौरत्नों में शुमार है, गिनती की जाते हैं। और यहाँ पे देखेंगे ज़रीफ़ाना शायरी के सब, सबब मशहूर हुए एक ज़ख़ीम कलियात उन इनसे यादगार रहे जिसमें उनके चार दवावीन शामिल हैं, ठीक है। चलिए यही कुछ था और इसका नज़्म को हम लोग देख लेते हैं। देख अकबर इलाहाबादी का नज़्म बरक़ कलीसा जो है ये एक ज़रीफ़ नज़्म है, ज़रीफ़ाना नज़्म है, ठीक है। इसका पहला मिसरा को हम लोग सिर्फ देख लेते हैं। रात इस मिस से कलीसा में हुआ मैं दो आ, हुआ मैं दो चार, हाय वह हुस्न व शूकी व नज़ाकत व उभार, ठीक है। आप लोग पूरा नज़्म को देख लेना, मैं इसका पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पे आप लोगों को सेंड कर दूंगा। जो भी स्टूडेंट अभी तक टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन नहीं हुए हैं, जाइए सर्च कीजिए टेलीग्राम में जाकर के AS Urdu Education, ठीक है। यही जिस जो चैनल का नेम है उसी नेम से आपको टेलीग्राम चैनल का नेम भी मिल जाएगा, ठीक है। ये अल्फाज और माना आप लोग देख लेना अपने से। कलीसा का मतलब होता है गिरजा, ईसाइयों की इबादत गाह, यानी ईसाइयों का जो है इबादत करने की जगह। जिस तरह हम लोग मुस्लिम का क्या है मस्जिद है, उसी तरह यहाँ पे जो है कलीसा का मतलब होता है गिरजाघर, ठीक है, जो कि जिसमें ईसाई लोग जो है अपना इबादत करते हैं, ठीक है। अब देखिए दो चार होना का मतलब होता है मुलाकात होना, सामना होना, ठीक है। जुल्फ़ पीछा का मतलब बुल बुल खाई हवाई जुल्फ़, ये आप लोग पढ़ लेना। उसके बाद ये लास्ट में आप लोग कुछ पढ़े या ना पढ़े, लास्ट में आप लोग इसको पढ़ लेना थोड़ा सा। क्या पढ़ना है कि आपने पढ़ा अकबर इलाहाबादी उर्दू के नुमाइंदा नज़्म नज़्म को शायर में शुमार होते हैं, बरक़ कलीसा उनकी बेहतरीन नज़मों में से एक है। अकबर इलाहाबादी की ज़्यादा ज़्यादातर जो है नज़मों में अंग्रेज़ी तहज़ीब व तमद्दुन को हदफ़ मुलाम मुलामत बनाया गया है। इस नज़्म में भी ऐसा ही किया गया है, ठीक है। चलिए आप लोग नीचे भी देख लेना। इस नज़्म की इब्तदाई चंद अशआर में बहुत ही दिलकश अंदाज से एक अंग्रेज़ी अंग्रेज़ जो है मुमीम के हुस्न की तारीफ़ की गई है, लेकिन इस तारीफ़ में तंज़ का नश्तर काम करता हुआ दिखाई देता है, ठीक है। इस नज़्म में शायर ने मुसलमानों की बदहाली और बेराह रवी को तंज़िया अंदाज में जो है पेश किया है। शायर ने मुसलमान बुज़ुर्ग पैगंबर व सहाबा के वाक़यात के तरफ इशारा करते हुए ओहदे हाजिर के मुसलमानों को गैरत दिलाने की कोशिश की है, ठीक है। इस नज़्म के ज़रिए वह मुसलमानों के दिलों में नई रोशनी भरने की कोशिश करते हैं। वह ऐसे मुसलमानों को हदफ़ मुलामत बनाते हैं, जो अंग्रेज़ी तहज़ीब को सबसे अंग्रेज़ी तहज़ीब को जो को ही जो है सब कुछ समझते हैं, ठीक है। अब आगे कह रहा है, इस नज़्म में एक छोटी सी दास्तान इश्क भी पेश की गई है और यह दिखाने की कोशिश की गई है कि आज के लोग आर्जी मोहब्बत और महबूब के लिए अपने दीन व मज़हब को भी छोड़ने के लिए तैयार रहते हैं। इस नज़्म के ज़रिए अकबर इलाहाबादी इस्लाह कौम का काम लेते हैं, ठीक है। इस तरह का कुछ कहा है, आप लोग सवाल जवाब को देखना चाहते हैं देख लेंगे, ठीक है। फाइनली हम लोग स्टार्ट करते हैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को। चलिए फिर थोड़ा सा वेट करके हम लोग स्टार्ट करते हैं। देखते हैं चैप्टर का नाम है बरक़ कलीसा और इनके मुसन्निफ़ हैं अकबर इलाहाबादी। सबसे पहला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एक पे काफ़ी आप लोगों को इजी लगेगा क्योंकि चैप्टर पढ़ लिए उसके बाद जो है सॉल्यूशन करेंगे तो बहुत जल्द जल्द आप लोगों का क्वेश्चन आंसर सॉल्व होगा और फटाफट से आप लोग जवाब भी देने का कोशिश करना। क्वेश्चन नंबर एक है, अकबर इलाहाबादी किस पर्चे के नौरत्नों में शामिल है? तो काफ़ी ईजी क्वेश्चन, इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ओधे पंच, ठीक है। दूसरा नंबर क्वेश्चन पूछ रखा है, नज्म बरक़ कलीसा किस शायर की तख्लीक है? काफ़ी ईजी क्वेश्चन, सही आंसर अकबर इलाहाबादी। तीसरा नंबर क्वेश्चन है, अकबर इलाहाबादी की वफ़ात कब हुई? तो उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में हुई थी, नौ सितंबर, कब हुई थी? नौ सितंबर उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी, ठीक। चार नंबर क्वेश्चन पूछ रखा है, अकबर इलाहाबादी की पैदाइश कहाँ हुई? तो अकबर इलाहाबादी की पैदाइश जो है बारह ज़िला इलाहाबाद में हुई थी, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए होगा। पाँच नंबर क्वेश्चन पूछ रखा है, अकबर के घर का माहौल कैसा था? तो अकबर के घर का माहौल मजहबी था। अकबर इलाहाबादी को किन खिदमात के सिले में खान बहादुर का खिताब दिया था? तो अद, आ, क्या हो जाएगा आपका? अदालती खिदमात, ऑप्शन नंबर सी। सात नंबर क्वेश्चन है, अकबर का एक बेटा जो तेरह साल की उम्र में इंतकाल कर गया, उसका क्या नाम था? अभी अभी आप लोगों ने पढ़ा, हाशिम नाम था, ठीक है ना। चलिए आठ नंबर क्वेश्चन है, अकबर के बेटा हाशिम की वफात कब हुई थी? उन्नीस सौ तेरह ईस्वी में, तो क्वेश्चन में ही बता रखा है। देखिए नौ नंबर क्वेश्चन, बरक़ कलीसा का आ, क्या है? तो बरक़ कलीसा जो है एक ज़रीफ़ाना नज़्म है, ज़रीफ नज़्म है, ठीक है। दस नंबर क्वेश्चन, अकबर इलाहाबादी की पैदाइश कब हुई थी? तो अकबर इलाहाबादी की पैदाइश हुई थी अठारह सौ पैंतालीस ईस्वी में। कुछ लोगों ने अठारह सौ छियालीस लिखा है जो कि गलत है। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, बरक़ कलीसा कैसी नज़्म है? तो बरक़ कलीसा ज़रीफ़ाना नज़्म है आपका। बारह नंबर क्वेश्चन, अकबर इलाहाबादी ने अपनी नज़मों में किस तहजीब और तमद्दुन को तंज़ का निशाना बनाया है? आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, अंग्रेजी तहजीब तहजीब को, ठीक है। तेरह नंबर क्वेश्चन, नज़्म बरक़ कलीसा में शायर ने गुलशन फितरत की बहार किसको कहा है? तो मिसको कहा है, ऑप्शन नंबर ए। चौदह नंबर क्वेश्चन है, अकबर इलाहाबादी का असल नाम क्या था? तो अकबर इलाहाबादी का असल नाम अकबर हुसैन था। पंद्रह नंबर क्वेश्चन, अकबर इलाहाबादी के वालिद का क्या नाम था? वालिद का नाम था आपका तफज़्ज़ुल हुसैन, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं हम लोग। सोलह नंबर क्वेश्चन है कि अकबर इलाहाबादी को खान बहादुर के खिताब से कब नवाजा गया था? अठारह सौ अट्ठानबे ईस्वी। काफ़ी इजी क्वेश्चन, कितना आसान है पढ़ने के बाद, चैप्टर पढ़ने के बाद आप लोगों को बहुत आसान लगेगा। सत्रह नंबर क्वेश्चन, अकबर इलाहाबादी की कौन सी नज्म आपके निसाब में शामिल है? आपका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा, बरक़ कलीसा, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। फाइनली हम लोग चैप्टर नंबर थ्री को कंप्लीट कर चुके हैं। कैसा लगा आप लोगों को आज का क्लास? अगर थोड़ा सा भी अच्छा लगा है वीडियो को लाइक करके अपने सभी फ्रेंड तक शेयर कीजिए। मिलते हैं एक अगली क्लास में, जब तक के लिए खुदा हाफिज़, अल्लाह हाफिज़, जय हिंद, जय भारत।